मौझूदा वक्त की स्थिती ये है कि असल में ना शेहर में रोजगार है और ना गाउं में किसानों को हट मिल पा रहा है पर अगर कोई नहीं स्विकारता है कि वो सिर्फ अपने लिए ले रहा था अगर बाते ही कोई प्रोक्यूर्मेंट का एक ट्रेन बलाता हुआ दिखता है तो फिर तो वो उस नेटवर्क का हिस्सा माना जाएगा ना तो यह मिनिममम सपोर्ट फ्राइस है ना मैक्सिममम सपोर्ट फ्राइस नीए है आप एक सीलिंग लगा दीजिए ना कि मिनिममम से इस से नीचे कोई नहीं खरीदेगा यह करने में दिक्कत क्या है देश में कुछ मुद्धे आम जनता से तालुक रखते हैं और देश में कुछ मुद्धे मीडिया के लिए सिर्फ टियार प्ये का जरिया बन गए है कुछ मीडिया एंकर हैं जिनके डिबेट को लौख लोग देखना पसंद करते हैं आज हम उन्ही की पिछले हफ़ते की डिबेट्स देखेंगे और जानेगे कि उन्होंने किन मुद्धों को अपनी डिबेट्स के जरी उठाया पहले बात करते हैं निउस 24 के वरिष्ट पतरकार संदीब चौधरी की आईए देखते हैं उन्होंने किन मुद्धों का अपनी डिबेट्स में एमियती पहला बीजेपी से क्यों दूर जा रहे हैं पुराने सहियों की क्या बिहार में बनी रहेगी एंडिये की वो एक जुटता दूसरा महाशक्तियों की लड़ाई में भारत का फाइदा या नुकसा तीसरा बिहार में कौन जीत रहा है बिहार में मुद्धा क्या है सुशाशन या सुशांत चौथा किसान चक्का जाम कर रही है या उससे करवाया जा रहा है डबल हो जाएगी किसान की आमदनी और पांचवा डिरेक्टर जनल आफ पॉलिटिक्स सुशांत केस पिहार पुलिस ने उठाया या पॉलिटिक्स ने संदीप अपनी डिबेट अलग-लग मुद्धों पर करते हैं और जादा तरोन मुद्धों को हैमियत देते हैं जो देश में चल रहे होते हैं इस बार भी उन्होंने कुछ जरूरी मुद्धों पर अपनी डिबेट में चैस्चा की संदीप ने अपनी डिबेट में किसानों की परिशानियों को अपनी डिबेट में उठाया और सत्ता में बैठे नेताओं से सवाल किये तो उसमें कभी भी संबंगित वर्ट पो लाब नहीं होता उसमें द्रश्टाचार अवेवस्था हैं बहुत सारी ओक्तियों में तो यह minimum support price है maximum support price की है आप एक ceiling लगा दीजिए ना कि minimum से इससे नीचे कोई नहीं खरीदेगा यह करने में दिक्कत क्या है आप इससे नीचे नहीं खरीदेगा तो फिर आप उपर की ceiling नहीं लगा सकते हैं यह पर तो हो आप private को बेच रहे हैं उपर दाम पर बेचोगे न यहीं तो कह रहे हैं अब बात करते हैं वरिष्ट पत्रकार पुन्य परसून बाजबई की, जो लगतार अपनी वीडियोस के जरीय सरकार की पोल खोलते दिखाई देते हैं। आईए देखते हैं उन्होंने किन मुद्धों पर चर्चा की। पार्लिमेंट एंड बिल्स संसद का क्या फाइदा जब पहले से ही तैह हूँ बिल पास होगा। समान निस्तिती इस देश की होती तो इस बिल को लेके शायद एक दूसरी परिभाशा गड़ी जाती। ये दूसरी परिभाशा ऐसे वक्त गड़ने की मुश्किल आ गई कि जहां पर लोगों को दो जून की रोटी मोहिया नहीं उपा रही है। और्गनाइज सेक्टर खतम हो गया है अन और्गनाइज सेक्टर पहले ही तभा कर दिया गया। तब आपने ये बिल को सामने लेकर आए हैं तो समझाने वाले अर्थशास्त्री शायद ये न समझ पाए कि अगर ये बिल 2015 में आ गया होता तो इस्तिती दूसरी होती। क्योंकि 2015 के बाद के लिए गए सारे निर्णयों ने इस देश के भीतर में एकनॉमिक रिफॉर्म को खतम कर दिया। क्नेक्शन की पिच्चर अभी बाकी है। तीसरा, ड्रग्स ग्रूप की एड्मिन दिपिका, क्या टॉप की हिरोईन निकली टॉप की ड्रगी। चौथा, अब नशा उतारेगी NCB, दिपिका बताएगी चुटकी भर माल की कीमत। और पांचवा, दिपिका, सारा और शदा कपूर को NCB का समन। अंजिना की डिबेट दिपिका पादुकोन के मुद्दे से जूड़ी थी या फिर ड्रग से। देश में इतने बड़ा किसान अंदोलन हुआ था कुछ दिन पहले ही, उस पर कोई चर्चा नहीं हुई। दूसरी तरफ करोना के बढ़ते केसों पर कोई चर्चा नहीं हुई। और चर्चा हुई तो किस पर दिपिका की ड्रग कनेक्शन पर। अब कुल सोला घंटे की पूछता चुई, दिपिका प्लस सारा अले खान प्लस श्रद्धा कपूर, लेकिन मोबाइल भी हुए जब, अब सवाल यही कि इसके डेटा को रिट्रीव करके कौन सी बड़ी जानकारी हाथ लग सकते हैं। जो मैंडेट है को ट्राफिकर बना दिया आप कैसे बोल रहे हैं। अब बात करते हैं न्यूस नेशन के वरिष्ट पत्र का दीपक चुरसिया की और जानेगे उन्होंने अपनी डिबेट में किन मुद्धों का एहमेती। पहला, जावेद अक्तर in defense of करन जोहर's party। दूसरा, dirty picture of K-van's non-exposure exposed। तीसरा, देश की बहस, Bollywood drugs gang exposed, opened कुंडले। चौथा, how the investigation reached दिपिका एंदिया। और पांचवा, so much discussion in parliament on this issue, but why Bollywood is silent। बीपक चुरसिया की डिबेट के मुद्धे भी Bollywood से ही related हैं। इन्हें भी देश में चल रहे हैं मुद्धे या तो दिखे नहीं या यह देखना नहीं चाहते। वालिवुट के अंदर drugs gang की जड़े कितनी गहरी थी। एरिस्टेट सितारों का एक एक चेहरा बेनकाब हो रहा है। दीपिका पादुकोर, शद्धा कपूर, सारा अलिखान से लेकर फिल्मेकर, मधू, मंटेना, वर्मा, गंभी रारुकों के कटगरे में हैं। दीपिका पादुकोर को NCB ने 25 सितंबर को तलब किया है। और आज शाम सारा अलिखान के गर NCB टीम भी पहुँची। सारा और शद्धा को 26 सितंबर को हजिर होना है। आपके अपने चैनल यूजडेशन ने सबसे पहले मुहिम शुरू की थी कि ड्रक्स नेटवर्क को तोड़ने के लिए मामले की थैतक जाना जरूरी है। उधर सवाल कौन जैसी कंपनियों पर भी उठे हैं जो टैलन का मुखोटा लगा कर ड्रक्स मैनेजमेंट को अंजाम देती रही। ऐसे में ये मांग होने लगी है कि इन जैसी कंपनियों पर एक्शन क्यों नहीं होना चाहिए। साथी सवाल ये भी कि ड्रक्स की खरीद फरोट में शामिल सतारे क्या यूथ आइकन कहलाने लाइक हैं क्या इनका सारवजनिक भहिशकार नहीं होना चाहिए। फिर देश में और भी बड़ी समस्या हैं जो घट रही हैं और मीडिया में उस पर चर्चा ही नहीं हो रही। हम आपको लगतार देश में चल रहे हैं बाकी मुद्दों के बारे में बताते ही रहते हैं और आगे भी बताते रहेंगे। Bureau Report, Punjab Today TV